भी उनका व्यू लेते हैं। निकुंज, कल का स्क्रीन तो काफी परेशान, जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि बेयर्स के लिए तो सेंटा हो गया, पूरी स्क्रीन पर लाल ही लाल के निशान है। आपने ये व्यू बना रखा था कि बाजार के इंटरनल्स ठीक नहीं लग रहे हैं, क्या ये अभी और प्ले आउट हो सकता है?
अच्छा, मार्केट टेक्सचर की बात करें, मार्केट के ट्रिगर्स की बात करें, देखिए मार्केट में हम व्यू मिड शॉर्ट टर्म में कैसे बनाते हैं। शॉर्ट टर्म में मार्केट में हम व्यू हमेशा बनाते हैं टेक्निकल्स, फ्लोज और ट्रिगर्स। कोई कौन से बड़े ट्रिगर्स होते हैं उससे आप शॉर्ट टू मीडियम टर्म का व्यू बनाते हैं। अभी मार्केट में कोई ट्रिगर नहीं है, बड़ा ट्रिगर नहीं है, पर ये ग्लोबल ट्रिगर हो या लोकल ट्रिगर हो। मार्केट के अंदर मोमेंटम इस समय घूम चुका है। मार्केट के अंदर इस समय आप देखें तो जो एफ आई डोमिनेटेड स्टॉक, जो H N I dominated stocks थे, उनको काफ़ी मार पड़ी है। और चौथा, अगर आप देखें तो मार्केट के अंदर ग्लोबली अगर आप देखें तो ग्लोबली इस समय वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो कुल मिलाकर के मार्केट के लेवल्स, ट्रिगर, मोमेंटम और जिस प्रकार की ऑप्शन एक्टिविटी हम देख रहे हैं, जिस प्रकार से बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर लोगों ने शॉर्टिंग के अलावा कॉल मार्केट में आप देखें ना, कॉल राइटिंग कितनी हो रही है।
शॉर्टिंग चल रही है एकदम, अच्छा, हम्म, कितनी हो रही है?
देखिए मेरा हमेशा मानना है कि कॉल राइटर जो होता है सबसे ज़्यादा रिस्क लेता है, सबसे ज़्यादा रिस्क वो लेता है बिकॉज एक प्रकार की वो एक अनलिमिटेड, जब आप कॉल एक राइट करते हैं तो आपका रिस्क जो होता है इनफाइनाइट हो सकता है।
ओके, हाँ, इनफाइनाइट हो सकता है,
अगर आपकी कॉल, अगर आपकी जो कॉल राइटिंग आपने करी है, मार्केट अगर अचानक ऊपर चला गया, गलत डायरेक्शन में चल गया, तो कॉल राइटिंग इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ गई है?
गलत डायरेक्शन में चला जाए।
यानी जो कॉल राइटर जिसको हम इंटेलिजेंट ट्रेडर की बेंचमार्किंग से समझते हैं, वह आपको बोल रहा है मार्केट नीचे जाना चाहिए। तो कुल मिलाकर अगर, अगर आप चीज़ों को जोड़ें तो मार्केट के अंदर तेजी का जो रुख है वह मुझे लगता है थम सा गया है।
हम्म, तो निकुंज, एक ऐसे सिचुएशन में रिटेल इन्वेस्टर्स ये भी सोच लेते हैं कि अगर मार्केट में इस वक्त नीचे की तरफ नीचे की तरफ स्टॉक्स मिल रहे हैं, गिर रहे हैं स्टॉक्स, तो क्या उन्हें एक्यूमुलेशन के लिए अभी अभी करना चाहिए, या फिर मार्केट आपको खराब लग रही है तो कुछ और समय भी रुके, आपको नीचे अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स मिल जाएंगे? अगर होगा तो आपकी नज़र कौन से स्पेसेस पे ज़्यादा हो?
मैं तो फिर बैंक्स में जाऊंगा।
ओके,
बैंक्स का आंकड़े आप देखिए, सभी पीएसयू बैंक्स इस समय, छोटे पीएसयू बैंक्स 15 से 20 फीसदी गिर चुके हैं। और डायरेक्टर साहब हमारे आंकड़ा दिखाएंगे, अगर आप देखें तो Union Bank, UCO Bank, Bank of Maharashtra, इनके अंदर करीब करीब डबल डिजिट की गिरावट रिसेंट हाई से आ चुकी है। मगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में रिसेंट हाई से कोई बड़ी गिरावट नहीं आई है।
हम्म।
तो जो बड़े पीएसयू बैंक्स हैं वह मुझे लगता है अभी भी स्टैंड आउट करेंगे। मगर पीएसयू क्षेत्र के अंदर स्पेशली पीएसयू बैंक्स की हम बात अगर कर रहे हैं तो इनके अंदर एक प्रकार की मिनी री रेटिंग हुई है।
हम्म।
जब एक सेक्टर ऊपर जाता है तो सेक्टर के अंदर पहले लार्ज कैप्स ऊपर जाते हैं, फिर मिड टियर बैंक्स आते हैं, फिर स्मॉल कैप्स आते हैं। मगर जब सेक्टर के अंदर करेक्शन आता है तो स्मॉल कैप और मिड टियर और वीक स्टॉक्स हमेशा सबसे ज़्यादा गिरते हैं, वही वो है। मगर क्या सेक्टर में इटसेल्फ टेलविंड है? जी हाँ है। तो जब ये सेक्टर थमेगा तो मुझे लगता है जो इंटरेस्ट आएगा वो छोटे पीएसयू बैंक्स में नहीं आएगा, छोटे मिड टियर प्राइवेट बैंक्स में नहीं आएगा, वो बड़े बैंक्स में आएगा, बिकॉज क्रेडिट साइकिल मुझे अच्छी लगती है।
ओके,
तो हो सकता है कि एफ आई ट्वेंटी अगले क्वार्टर का जो ट्रेड मेरे हिसाब से रहेगा वह रहेगा buy large cap banks on a decline, भले वो पीएसयू हो प्राइवेट हो।
लार्ज कैप बैंक्स को खरीदना है ऑन डिक्लाइंस, लेकिन साथ ही एक सिचुएशन बिल्कुल इरप्ट होते हैं क्योंकि जिस तरह से गिरावट बाजार में हावी हो रही है, हाथ में खुजली इन्वेस्टर्स के, रिटेल ट्रेडर्स के भी होगी कि कहाँ पर एंट्री ले ली जाए। मिड कैप में भी सेल ऑफ नजर आया, इसे कैसे देखें निकुंज?
देखिए, मेरे हिसाब से अगले, अगले चार पाँच दिन अगर आप कुछ नहीं करें तो बेटर है, क्योंकि बाज़ार में धीमापन ज़रूर रहेगा ईयर एंड कंपल्शंस की वजह से।
हम्म
और बाज़ार में इस समय जिस प्रकार का दो तरफा मूव हमें देखने को मिल रहा है, I think one is better off waiting for some clarity.
Right.
देखिए, मार्केट जब नीचे जा रहा होता है तो आपको पता नहीं वो पाँच परसेंट नीचे जाएगा, दस परसेंट नीचे जाएगा या तीन परसेंट नीचे जाएगा। तो आप रुख को थोड़ा मार्केट को थमने दीजिए। या तो आपको मार्केट या तो स्टॉक्स इतने अट्रैक्टिव लेवल पर आए जहाँ पर वो आपको लगता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी बहुत ज़्यादा वो अभी मिसिंग है, या फिर आपको लगता है कि मार्केट के अंदर कोई शॉर्ट टर्म में ट्रिगर आ रहा है। जिन लोगों ने पीएसयू क्षेत्र में निवेश करा था साल भर पहले, सवा साल पहले, उस समय पीएसयू स्टॉक्स इन जनरल सस्ते हो चुके थे, भले वो एनटीपीसी हो या फिर कोल इंडिया हो, भले वो एसबीआई हो या फिर बीएल हो। तो उस प्रकार का जो मार्केट है, हम जिसे कहते हैं gold available at the price of silver, वह मुझे पीएसयूज में नहीं दिख रहा है अभी।
silver.
ओके, ऑल राइट, ठीक है। सो पीएसयू, लेकिन क्वालिटी पीएसयू और शायद प्राइवेट स्पेस बैंक्स भी। शुक्रिया निकुंज इस एनालिसिस के लिए। तो इस वक्त बाजार में थोड़ा सा तो आपको कॉशियस रखना होगा अपने आप को, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी आपको नीचे के लेवल्स आगे भी दिख जाएंगे और आपको ध्यान रखना है कि पीएसयू स्पेस या फिर लार्ज कैप बिग पीएसयू या फिर बिग या फिर large cap private space banks पर आप नजर ज्यादा रखें। आज।